दोस्तो अगर आपने चलको subscribe नहीं किया तो subscribe करोज़े साथ साथ बगल में आगा bell icon उसको प्रेस करें लीजे video साथ बस्कार और अगर इस वीडियो को like नहीं है तो like बटन को बहुत इंपॉर्टेड और यूस्पूर इंफॉर्मेशन अगर आपको इसनों मिस कर दिये तो आप बहुत कुछ खोदोगे तो 20 जी भी बिल्कुल फ्री मिलेगा तो सब कुछ जाल कि इस वीडियो में बने रहेगा वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब वीडिय और दूस्तों आपको उतादे आपको यहां पर 20 जी भी बिल्कुल फ्री मिलने वाला है दूस्तों अगर बात करता हो यहां पर यूसी ब्राउजर की तो आप यूसी ब्राउजर यूस करते हो या नहीं करते हो कमेंट करके तहीगा और आप यूसी ब्राउजर पे कितना ट् करते हैं और मैं भी यूदे करता उम प्राशर दॉस्त नहीं करते हैं जो सब्सक्राइब बात करते है तो यूज है यूज है और शी कहले हैं अखेंज राइब लेकिन जोस्तोrov अभी basically दोस्तों यहां पर 20 GB फ्री में दे रहे हैं और यह है क्या यह cloud storage है cloud storage basically यही होता है कि आपका अगर जो भी mobile में internal storage है वो बहुत भर जाती है कई-कभी और कई-कभी आ कि mobile में खुद भी internal storage नहीं होती तो आप लोग क्या करते हो कि जो दाउनलोड कियो होते हो या आपके फोन में परसनल जो फोटो होती है या वीडियो होगी परसनल फोटो होगी बहुत सीकर्ट चीजे जो गई उनको क्या करते हो अपने मतलब अगर आप मोबाइल में तो भर चुका है मोबाइल में storage है नहीं तो क्या इस फीचर का यूज करके आप जो आपकी परसनल फोटो या वीडियो है उसको आप ट्रांसफर कर सकते हो अपने UC drive में अब यह cloud storage है यह basically UC के network पे जाके इनका जो main server होगा वहाँ पर जाके आपकी file save हो जाएगी और इसको आप 20GB तक save कर सकते हो अतलब आपके कोई 2-2GB या 3-3GB करके movie हो गई या आप गाने हो गई तो आप पूरा 20GB टोटल अपने mobile से इंटेल ना इस्टोरे से या sd card से free करके UC के browser UC drive पे डाल सकते हो या फिर दोस्तों आपको यह चीज और है कि अगर क्लिक करोगे और वहाँ पर आपना storage करना इस्टाल कर दोगे internal mobile की storage से भी आप कुछ भी वहाँ पर डाल सकते हो तो दोस्तों यह चीज है अब यहाँ पर आपको आदे UC browser ही वही browser है जो कि temporary यहाँ पर play store से हटा दिया गया था क्योंकि कि मतलब कुछ case सामने आये थे कि जो privacy ह वह तो लेक कर रहे हैं आपकी data को चुरा रहे हैं तो कुछ काफी बतलब browsers हटाए गए थे काफी application हटाए गए थे play store से फिलहाल अभी ज्यादा दिनों की बात महिनों की बात नहीं है और फिर यहाँ पर उसका उसी बीच में UC browser का भी नाम था आप देखो feature अच्छा है अच् उसी से ही कुछ download किया movie या गाने किया और वहाँ पर आप UC drive में storage मतलब बनाके save कर दिया जो कि publicly यहाँ पर internet पे अवलेबल है वह आप UC drive में save करक सकते हो क्योंकि वह तो वैसे ही से हर है हर जग है उससे आपका कोई भी leak मतलब leak नहीं होगा data या आपका privacy आपकी नहीं आपकी personal photo है या कुछ document है या बहुत जरूरी कागजात है और बहुत जरूरी जरूरी चीज़े होती है हमनों के phone में वह कभी भी आप इनके drive पे save मत करेगा videos लोग बना रहे हैं कि आप भर लो free हो गया यह हो गया हाँ free हो गया लेकिन आप जो हो चाके music music download करके आप उसमें डाल सकते हो क्योंकि वह तो वैसे internet available है वह आपकी privacy नहीं हुई लेकिन अगर बात करते हैं आपके कुर्स की personal photo कीची हुई हो या कोई documents हो या आपकी कोई जरूरी video हो वह बिल्कुल भी कभी इनके network पे अप्लोड ना करें कि चाइना का ब्याप्लिकेशन है बिसकिलिए इनके दिमाग में कुछ भी हो सकता है कि अगर इनके मतलब कुछ और भी हम लोग की बारे में जानना च सेव हो जाएगी यहाँ पर मैं एक चीज़ बताऊंगा जियो थबनेल में मैंने जियो इसलिए लगा था क्योंकि अगर आप जियो का जियो क्लाउड यूज करते हो तो वहाँ पर भी आप अपना ट्रस्ट आज मतलब दिखा सकते हो गूगल ड्राइब हो गई जियो क्लाउ में एक सो साथ वार जीबी स्टोरेज मुझे मिली है तो आप जियो का यूज कर लो वह कफी ट्रस्टेड है बड़ी कंपनी इंडिया की है वह कहीं नी भागनी वाली है लेकिन चाइना की अप्लिकेशन में अपना चीज़े डालना प्रॉब्लम में फस सकते हुआ बाकि ना धमाका बूम ब्लास्ट कुछ भी लोग कहते रहते हैं लेकिन मेरी बात को अगर आप गौर से सोचोगे समझोगे तो आप समझ जाओगे कि हां अगर नेट सर्फिंग के लिए यूज करते हो तो वहीं तक यूज करो और हो सके तो यूज भी मत करो कोई जरुत नहीं ऐस सेफ कर लो बढ़ी हैं इंटर्ण श्रोज खाली हो जाएगी फोन बढ़ी हां स्मूद करने लगेगा लेकिन मैं कहता हूं फोन हैं गो रहा है ठीक है दूसरा फोन लेना ज्यादा सही रहेगा यह बीस जीव जाटा पी विश्वास आप नहीं करो तू ज्यादा बैटर है हो तो जियो क्लावड अप्रिकेशन इस्टॉल कर लो वहां पर अगर आप डालते हो ना तो वहां पर मैं ट्रिक है सकता हूं ट्रेस्ट है कि हां उनके सर्वर पर आपके जो चीजी है वो बिल्कुल भी लीक नहीं होंगी दर और और आपकी प्राइवसी बनी रहेगी दोस्तो जय हिंद वंदे मातरम अपना ख्याल कियेगा